बड़ी ख़बर आपको बता दे पाकिस्तान से आई मैला सीमा हैदर मामले से जोड़ी हुई बड़ी ख़बर आपको बता रहा है यूपी एटेस ने आब इस मामले की जांच चुरू कर दी है सीमा हैदर के पाकिस्तान के फोन नंबर की भी जांच जारी है ATS को नौइडा पुलिस ने जांच रेपोर्ट सौब दी है केंद्रिये खूफिया एजंसियों के साथ मिलकर UP ATS की टीम अब काम कर रही है तो बड़ी जानकार इस वक्त के आपको दे रहे सीमा हैदर का ये पूरा मामला लगतार उलजता ही जा रहा है पूलिस को दरसल बहुत विरोधाबास जो है बयानों में नजर आ रहता सीमा हैदर के जो बयान पहले दिये गए थे लेकिन अब इस पूरे मामले की जानकारी जो है वो UP ATS को दे दी गई है और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सायोगी अमेत हमारे साथ 4-line पर जोड़ चुके है अमेत अब इस पूरे मामले की जानकारी जो है वो UP ATS को दे दी गई है किसके कॉंटाक्ट में थी वो कैसे आई यह तबरम चीजिए जो हैं गाजियावाद पुलिस और नर्डा पुलिस दोनों इस पर नजर बनाए हुए से अब यूपी एटियस के एंट्री होगी है और जाहित और पर नेपाल से जिस रास्ते में आई है कि इनके कॉंटाक्ट में हैं और लगातार सीमा हैदर के एके कॉंटैक्ट के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश हो रही है और ताकि कुछी भी तरीके से कोई डाउत नाया पाला योपी एटियस की तरफ से की जाएगी नौइडा पुलिस और गाज़ाबाद पूलिस ने अब तक जो भी यूपी एटीएस को दे दी कई है सीमा के पुराने मुबाइल नंबर की भी जाज़ परताल अब यूपी एटीएस की तरह से की जाएगी। पावितों को हर संभब मदद का भरूसा दिया। बुंदी में बारिश के वज़े से लोगों की मुश्किले बढ़ गए। बूंदी के कई लाकों में बारिश के चलते जल भराव हो गया जबकि कुछ जगा पुल के उपर से पानी बह रहा है खजूरी मार्क पर बने पुल पर पानी आने से आवजा ही बंध हो गए और तमाम लोग फस गए